जिन स्टूडेंट ने अभी हाल ही में अप्रैल 2024 में एग्ज़ाम दिया है, देखो आप लोग का रिजल्ट जो है इस महीने के एंड में आने की पूरी पूरी संभावना है। मैंने आप लोग को एक सेपरेटली वीडियो भी बना दिया हूँ कि जो अभी अप्रैल 2024 सेशन के एग्ज़ाम में बैठे थे, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, उनका रिजल्ट कब तक डिक्लेयर होने वाला है। हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आता है तो कब आएगा, और अगर हाफ हाफ करके रिजल्ट NIOS डिक्लेयर करती है, जैसे कि बारहवीं क्लास का पहले करे और दसवीं क्लास का बाद में करे, तो रिजल्ट कब आएगा, उस वीडियो को देख लेना अगर आप देखना चाहो तो। खैर मैं आपको यहाँ पे बताने ये आया हूँ कि आप लोग के रिजल्ट आने से पहले, आप लोग को ओरिजिनल सर्टिफिकेट मिलने से पहले जो भी करेक्शन आपको करवाना है, करेक्शन आप लोग अभी करवा लो। अब वो चाहे आपके नेम करेक्शन हो, आपके पापा का नेम करेक्शन हो, आपके मम्मी का नेम करेक्शन हो, या फिर आपका डेट ऑफ बर्थ करेक्शन हो, ठीक है, या आपका किसी भी तरीके का करेक्शन होना है, तो ओरिजिनल marksheet मिलने से पहले आप लोग करेक्शन करवा लो। क्योंकि देखो ओरिजिनल marksheet जो है ना एक बार मिलती है। अगर आपका किसी तरीके का आपका करेक्शन है, आप नहीं करवाते हो, तो इनकरेक्ट जो डाटा है आप लोग के ओरिजिनल marksheet पे प्रिंट हो जाएगी। फिर उसके बाद जब आप लोग करेक्शन करोगे तो ये जो ओरिजिनल marksheet आपको मिलेगी, ये आप लोग को NIOS को जमा करा के डुप्लीकेट marksheet आपको लेनी होगी, ठीक है। तो उसमें खर्चा तो आएगा ही, समय भी जाएगा, ठीक है, और आप लोग के लिए अच्छा भी नहीं है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ किसी भी तरीके का अगर अभी आपको करेक्शन करवाना है तो अभी के अभी करवा लो, ठीक है, ताकि आप लोग का रिजल्ट जो है बिल्कुल एक्यूरेट हो के आए, करेक्ट हो के आए, और ओरिजिनल marksheet भी आप लोग का बिल्कुल सही से आए, जो एग्जैक्ट डिटेल आप लोग चाहते हो अपने marksheet पर वही प्रिंट होकर आए, ठीक है। अब देखो करेक्शन करवाने के लिए मैंने काफ़ी सारी वीडियो अपने चैनल पे पब्लिश कर रखा है, आप लोग उन वीडियो को देखकर कर सकते हो करेक्शन। फिलहाल मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ कि करेक्शन के लिए आप लोग को अप्लाई कैसे करना है, डॉक्यूमेंट क्या लगेगा और फीस क्या है। तो ई सर्विस का एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे, अप्लाई पे क्लिक करोगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखोगे तो आप लोग को काफ़ी सारे यहाँ पे सर्विसेज मिल जाएंगे और इन सब के नाम आपको मिल जाएगा, ठीक है। बेसिक डिटेल चेंज करना है, नेम चेंज करना है, गार्जियन नेम चेंज करना है, डीओबी चेंज करना है तो वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। बेसिक डिटेल करेक्शन है, करेक्शन में नेम करेक्शन है, फादर नेम करेक्शन है, मदर नेम करेक्शन है और डीओबी करेक्शन है, ठीक है। अदर डिटेल्स में आप देखोगे तो रिलीजन आपको चेंज करना है, प्रीवियस क्वालिफिकेशन चेंज करना है, सोशल कैटेगरी चेंज करना है, डिसेबिलिटी चेंज करना है, टेंथ की पासिंग ईयर चेंज करना है, ठीक है। और अदर डिटेल्स चेंज में देखोगे कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस चेंज करना हो, परमानेंट एड्रेस चेंज करना हो, जो कि आप लोग को marksheet जो मिलेगी ना वो कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पर मिलेगा। तो अगर आपका कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भी गलत है तो उसको सही करवा लो, ठीक है, चेंज कर लो ताकि आपकी marksheet जो है ना बिल्कुल आपके घर पर आपके एरिया के पोस्टमैन दे के जाए, ठीक है। और भी यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें दी गई है जिसको आप लोग करेक्शन करवा सकते हो। अब सबकी फ़ीस अलग-अलग है, ठीक है। जैसे कि नॉर्मली आप लोग जब कोई करेक्शन करवाओगे नेम में, फादर नेम में, मदर नेम में, डीओबी में, इन सब के लिए साढ़े चार सौ रुपये फ़ीस है, खुद से करोगे तो, ठीक है। डॉक्यूमेंट के लिए देखो, डॉक्यूमेंट के लिए एक पूरा नोटिफिकेशन है और इस नोटिफिकेशन को आप लोग डाउनलोड कर लेना, मैं आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से डॉक्यूमेंट एक्सप्लेन करा गया है। यही डॉक्यूमेंट आपको करेक्शन करवाते समय अपलोड करना होगा ऑनलाइन, ठीक है। उसके बाद पेमेंट करना होगा, ठीक है। जैसे कि अगर आपको नेम चेंज करवाना है तो उस केस में दो न्यूज़पेपर चाहिए, न्यूज़पेपर की कटिंग चाहिए और एक गैजेट नोटिफिकेशन चाहिए। अगर आपको नेम करेक्शन करवाना है, चाहे वो पापा का हो, मम्मी का हो या फिर आपका खुद का हो, ठीक है, तो उसके लिए बोला है कि एक आप लोग का ऐसा डॉक्यूमेंट जिस पर आपका करेक्ट नेम मेंशन हो, बर्थ सर्टिफिकेट हो सकता है, ठीक है, या फिर आप लोग का टेंथ का marksheet हो सकता है। और दूसरा जो है ना एफिडेविट यहाँ पे मांगा है इन्होंने नेम करेक्शन के पर्पज़ से। डीओबी करेक्शन अगर आपको करवाना है तो डीओबी करेक्शन के लिए इन्होंने बोला है कि बर्थ सर्टिफिकेट या टेंथ की marksheet कंपलसरी है देना, जिस पर बिल्कुल करेक्ट आपका डीओबी होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। दूसरा आप लोग का दस रुपये का स्टैम्प पेपर पे जो नोटरी होता है वो आप लोग को बनवाना होगा, ठीक है। जनरली देखो marksheet आपके पास होगी ही, बर्थ सर्टिफिकेट आपने देखा ही होगा, एक बार आप जो है ना एफिडेविट को देख लो ताकि आप लोग को पता चल जाए, आइडिया हो जाए कि एफिडेविट कैसे बनता है। तो इस तरीके से कुछ एफिडेविट होता है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि दस रुपये के स्टैम्प पेपर पे ही बनवाओ आप, कई सारे ऐसे स्टेट है ना जहाँ पे दस रुपये के स्टैम्प पेपर पे नहीं बना के देते हैं, ठीक है। तो पचास वाला भी बनवा सकते हो, सौ वाला भी बनवा सकते हो, वो वैलिड है, ठीक है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप दस रुपये वाला ही ढूंढो। इसमें आप लोग बिल्कुल एक्यूरेट डिटेल अपनी डलवाओगे जो करेक्शन करवाना है। और ध्यान रखना यहाँ पे नोटरी ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। ये जो नोटरी का सिग्नेचर देख रहे हो ना, नोटरी का सील दिया गया है और नोटरी का स्टैंप लगा हुआ है, ये ज़रूरी है। नोटरी के बिना ना आप लोग का एफिडेविट जो है वैलिड नहीं माना जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रख लेना। तो ये तो जनरली आप लोग के एडवोकेट बना के दे देंगे, अगर आपके घर के आसपास में रहते हैं तो सौ से डेढ़ सौ रुपये में बना के दे देते हैं। और घर के आसपास में कोई नहीं है तो फिर उस केस में आपको कोर्ट विजिट करना होगा, ठीक है। वहाँ पे बहुत से वकील बैठे होते हैं, किसी से ही बोल देना मुझे एफिडेविट बनवाना है, वो आपको बना के दे देंगे। जनरली सौ से डेढ़ सौ रुपये लगता है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं लगता है। ज़्यादा स्टैम्प पेपर वाला बनाओगे ना तो फिर उस केस में ज़्यादा फीस आपसे लेंगे, ज़्यादा चार्ज करेंगे। और देखो फ़ोटो वगैरह अगर किसी को चेंज करवाना है ना, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका फ़ोटो जो है ना उल्टा मतलब कि अपलोड कर दिया है उन्होंने, वो फ़ोटो उल्टा ही आएगा अगर आपका फ़ोटो भी सही से अपलोड नहीं है तो, या बहुत पुराना फ़ोटो है तो बहुत पुराना फ़ोटो आप लोग का आएगा। तो फ़ोटो अगर आपको चेंज करवाना है तो फ़ोटो भी चेंज करवा सकते हो। फ़ोटो चेंज करवाने के लिए कोई डॉक्यूमेंट नहीं देना है आपको, बस आपको फ़ीस देनी होगी फ़ोटो चेंज करवाने के लिए।
अब देखो वीडियो मैंने हर एक पे बना रखा हूँ, आप करना क्या, जो भी आपको चेंज करना है ना nios ये चेंज करना है, जैसे कि नेम चेंज करना है और मेरा चैनल का नाम task is helping लिख देना, आपको फुल प्रोसेस की वीडियो मिल जाएगी, खुद से कर सकते हो। और अगर आपको हमसे करवाना है तो फिर हमें आप लोग को इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करना होगा, वहाँ पे हम आपको गारंटीड करेक्शन करके देंगे। और करेक्शन जो है जनरली आप लोग का सेवन डेज़ से और फोर्टीन डेज़ के बीच में जो है कंफर्म हो जाता है और ऑनलाइन भी अपडेट हो जाता है। तो कोशिश करो जितने भी करेक्शन करवाने हैं ना, marksheet आने से पहले ही करवा लो, रिजल्ट आने से पहले ही करवा लो। आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा पैसा बचेगा, बहुत ज़्यादा समय बचेगा, ठीक है, और बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट भी मिलेगा, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना, करेक्शन करवा लेना जितना जल्दी हो सके।